12% का डिस्काउंट दिया, 29040 में बेचा, उसका अंकित मूल्य क्या होगा? अब देखो परसेंटेज भी मैटर करता है। अब यहां पे ऐसा परसेंटेज ही नहीं है कि हम फ्रैक्शन बनाए, डायरेक्ट भी कर सकते हैं। पहले आपको थोड़ा सा इसका बेसिक बताता हूं मैं कि इसका बेसिक क्या होता है। हालांकि आपके लिए कुछ भी इसमें नया नहीं है, कुछ भी अलग नहीं है, फिर भी एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लीजिए, पहले तो आपको मैं इसके टाइप्स बताऊं कि डिस्काउंट के टाइप्स क्या होते हैं। तो आप याद रखना, पहले तो ये दो टाइप के होते हैं। <clears throat> एक को बोलते हैं हम सिंगल डिस्काउंट, है ना, हिंदी में इसको बोलते हैं क्रमिक छूट, और एक होता है सक्सेसिव डिस्काउंट। सक्सेसिव डिस्काउंट या इसे हम कहेंगे, सॉरी, ये हो जाएगा आपका एकल छूट, और सक्सेसिव डिस्काउंट यानी हो जाएगा आपका क्रमिक छूट, है ना। दोनों में क्या अंतर होता है इसको समझेंगे। अगर केवल एक ही बार एक सिंगल डिस्काउंट दिया जाए तो उसे बोलते हैं सिंगल डिस्काउंट, एकल छूट। और अगर बार बार डिस्काउंट दिया जाए और डिस्काउंट के ऊपर डिस्काउंट दिया जाए तो उसे कहते हैं सक्सेसिव डिस्काउंट या क्रमिक छूट। जैसे एक एग्जाम्पल बताता हूं मैं आपको। <clears throat> मान लीजिए हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड रुपए कहा गया कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपए है। एक तरफ इधर मान लीजिए, इधर आपके पास लिखा हुआ है कि यहां पे 45% का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है, या 45% का डिस्काउंट मिलेगा, और यहां पे आपको मिल रहा है 30% प्लस 20% का डिस्काउंट, है ना। इधर आपको कितना डिस्काउंट मिल रहा है, इधर 45% डिस्काउंट मिल रहा है और इधर आपको 30% प्लस 20% डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है। तो आप ये बताइए कि आपके लिए दोनों में से ज्यादा फायदेमंद क्या रहेगा, दोनों में से ज्यादा बेटर क्या रहेगा, किसमें अपना फायदा है, 30% प्लस 20% डिस्काउंट लेने में या 45% डिस्काउंट लेने में। और हम कोई भी चीज ले लेते हैं, मान लीजिए 1 लाख है, है ना, आपका सिलेक्शन हो गया, आपने सोचा था सिलेक्शन होने के बाद अपन लेंगे आईफोन, है ना, तो 1 लाख रुपए का आईफोन है। एक दुकान पे जाओगे, वो बोल रहा है मुझसे ले लो, मैं 45% डिस्काउंट दूंगा। दूसरा बोल रहा है मैं 30% प्लस 20% डिस्काउंट दूंगा। आप किससे लेंगे, कौन सा आपके लिए ज्यादा फायदेमंद है? मैं आपको दोनों कैलकुलेट करके बताता हूं, सुनिएगा। ये आपका 1 लाख है, है ना। हम जानते हैं कि हर चीज अपने आप में 100% होती है। अगर यहां 45% का डिस्काउंट मिल रहा है, यानी 45% आपको नहीं पे करना है, मतलब आपको कितना पे करना है, 55%। तो 1 लाख का अगर 55% हम निकालने जाएंगे तो वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा आपका पांच, अ, पचपन हजार, है ना। कितना आ जाएगा वो, वो आ जाएगा आपका 55,000। बोलिए हाँ या ना।
45% का डिस्काउंट यानी आपको ओनली 55% पे करना है। तो एक लाख का 55% कितना हो जाएगा? एक लाख का 55% होगा पचपन हजार, यानी एक बार में इकट्ठा जो डिस्काउंट मिल जाए उसे हम कहेंगे सिंगल डिस्काउंट, ठीक है। लेकिन जब यही चीज आपकी इधर जाएगी, है ना, इसका मतलब क्या होगा कि एक लाख का आईफोन है, पहले 30% डिस्काउंट मिलेगा, 30% डिस्काउंट मिलेगा यानी सत्तर बटे सौ, फिर 20% डिस्काउंट मिलेगा यानी अस्सी बटे सौ। इसमें एक्चुअली क्या होता है, ऐसे मत समझना कि आपको डायरेक्ट 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा, सीधा 50 मिल जाएगा, नहीं, पहले 30% डिस्काउंट मिलेगा, फिर जो बचेगा उस पे 20% डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो यहां पे एक दो तीन चार, एक दो तीन चार जीरो गए, आठ और सात छप्पन के आगे लग जाएंगे तीन जीरो, मतलब यही आईफोन यहां कितने में मिलेगा, छप्पन हजार में मिलेगा, जो यहां कितने में मिल रहा था, पचपन में। तो आप सोचिए आपके लिए ज्यादा फायदा कहां था, आपके लिए पचपन हजार पैंतालीस परसेंट में फायदा था कि थर्टी प्लस ट्वेंटी। और आप आजकल Amazon, Flipkart इन सबको देखिएगा, आपको दिखेगा कि ये वाला पैटर्न खूब चलता है। कंपनीज जो है ये दिखाती है और इससे हम जो है सब गड़बड़ कर देते हैं, क्योंकि ये हमें 50% दिख रहा है लेकिन ये 50% नहीं है, है ना। और ये 45% है लेकिन रियल में भी 45 है, ये 50 है लेकिन रियल में 50% नहीं है। तो अगला एक और कंसेप्ट यहां पे निकल के आता है जिसे कहा जाता है एकल छूट ही कहते हैं, है ना, या इसको बोलते हैं हिंदी में एक और नाम समतुल्य बट्टा। समतुल्य बट्टा, इंग्लिश में इसको कुछ नया नहीं बोलेंगे, इंग्लिश में इसको सिंगल डिस्काउंट ही बोलेंगे। कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि 30% और 20% का समतुल्य बट्टा बताओ, 30% और 20% का इकट्ठा परसेंटेज बताओ, एक बार का डिस्काउंट बताओ। इतना समझ में आया? एकल छूट या समतुल्य बट्टा, मतलब मैं क्या बोल रहा हूं कि 30% और 20% का इकट्ठा डिस्काउंट बताओ। तो इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? मान लो कोई चीज 100 है, पहले 30% का डिस्काउंट दो यानी सत्तर बटे सौ, फिर 20% का डिस्काउंट दो अस्सी बटे सौ, सौ से सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपके पास छप्पन। छप्पन का मतलब पता है क्या है? हम जानते हैं हर चीज 100% होती है। छप्पन परसेंट का अगर डिस्काउंट देंगे यानी हमारे पास कितना बचेगा, 44। छप्पन रुपए तो मुझे पे करना है, और अगर छप्पन मुझे पे करना है यानी मुझे कितना पे नहीं करना है, मुझे 44 नहीं करना है। तो जो आपको यहां पे 50% दिख रहा है जो 50% का डिस्काउंट दिख रहा है ये वास्तव में कितना परसेंट है पता है? ये 44% है। इसलिए आपको इधर के बदले इधर के बदले इधर फायदा है, क्योंकि ये 50 दिख रहा है, लेकिन जब हमने कैलकुलेट करा तो ये 44% निकला, जबकि ये फ्लैट 45% है, यानी इधर अपना ज्यादा फायदा था। तो आप 100 की मदद ले लोगे। इसके अलावा आपको कुछ चीजें और बताता हूं मैं, है ना, कुछ चीजें और बता रहा हूं, वो और सुन लो। अब मैं आपको एक अलग एग्जाम्पल और दे रहा हूं। जैसे मैंने कहा कि कोई चीज साठ हजार रुपए की है, है ना, या एक काम करें, एक काम करते हैं, चलो ठीक, साठ हजार रुपए की कोई चीज है और उस पे पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देना है। अगला क्या है? अगला पच्चीस तो नहीं है ना, ठीक है, उस पर पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देना है, तो डिस्काउंट के बाद उसकी कीमत क्या होगी? तो सुनिएगा ध्यान से। पहला तरीका, पहला तरीका कि साठ हजार का पच्चीस परसेंट निकालो। साठ हजार का पच्चीस परसेंट निकालोगे पंद्रह हजार आएगा, यानी साठ हजार में से पंद्रह हजार घटा देंगे तो कितना आ जाएगा? पैंतालीस हजार आ जाएगा। एक आंसर हो गया, एक मेथड। दूसरा, साठ हजार पे पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देना है, सौ में से ट्वेंटी फाइव माइनस कर दो, बचा सेवेंटी फाइव, तो हम सेवेंटी फाइव अगर पे करेंगे तो भी हमारा आंसर डायरेक्ट फोर्टी फाइव थाउजेंड आ जाएगा। तीसरा तरीका सुनिएगा, है ना, हम जानते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब होता है वन बाय फोर। अब जब भी फ्रैक्शन बनेगा, फोर हमेशा क्या होगा? मार्क्ड प्राइस होगा, अंकित मूल्य होगा, और वन उस पे दिया जाने वाला डिस्काउंट होगा। फोर हमेशा मार्क्ड प्राइस होगा और वन उस पे दिए जाने वाला डिस्काउंट होगा। एक बात तो देखिए, आप यहां रेशो बनाओगे मार्क्ड प्राइस और सेलिंग प्राइस की। अगर मार्क्ड प्राइस फोर है तो उस पे एक यूनिट कम होगा, मतलब चार की चीज को आप कितने पे बेचोगे? तीन पे बेचोगे, ठीक है। अब मुझे बताओ कि सिक्सटी थाउजेंड क्या है? ये मार्क्ड प्राइस है, मतलब डिस्काउंट हमेशा अंकित मूल्य पे देते हैं। साठ हजार की चीज पे डिस्काउंट देने के बाद बेचना है, मतलब ये जो साठ हजार है ये अंकित मूल्य है, इस पे भाग देंगे चार का <clears throat> और सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य गुणा करेंगे तीन का, तब भी आपका आंसर कितना आएगा? फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। चलो अब आपको क्वेश्चंस पे लेकर चल रहा हूं मैं, पढ़े आप इस क्वेश्चन को। सबसे पहले हम जानते हैं हर चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट दिया तो वो कितना बचा आपके पास? एट्टी एट परसेंट बचा। इतने में तो बेचा, इस पे डिस्काउंट नहीं देना है, मतलब ये जो टू नाइन जीरो फोर जीरो है ना, ये अपने आप में एट्टी एट परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा?
किसी चीज पे आपने डिस्काउंट दे दिया, आप ऐसे समझो कि आपने डिस्काउंट देके 88% में बेचा तब जाके 29040 हुआ है ना, यानी ये 88% है, ये डिस्काउंट देने के बाद, <clears throat> बाद की कीमत है, 88% है, तो 100% क्या होगा। और मैं समझता हूं कि यहां पे हम अगर यूनिट डिजिट लगा लें तो भी काम हो जाएगा। भाई सोचो 88 में किस नंबर का मल्टीप्लाई करें ताकि यूनिट डिजिट 4 आ जाए, तो 8 दूनी 16 नहीं हो सकता, 8 तिया 24 हो सकता है, 8 इंटू 4 32 नहीं हो सकता, 33,000 आपका आंसर आएगा, 33,000 आपका आंसर आएगा, क्योंकि 8 का 3 से मल्टीप्लाई होगा, 8 थ्री जा 24, तो यूनिट डिजिट 4 आ जाएगा। 33,000 is the right answer.